कहानी के शुरू होते ही हम Tiana नामी एक औरत को देखते हैं, जिसके बेटे की हालत बहुत खराब है, क्योंकि वो वक्त से पहले पैदा हो गई। इस वक्त वो incubator में थी, उसे सांस भी बहुत मुश्किल से आ रहा था, इसीलिए Tiana अपनी बेटी को देखकर तड़प रही थी। वो यही सोच रही थी कि न जाने उसकी बेटी इस हालत में कब तक जिंदा रहेगी। खैर, सीन अब कट होता है और सत्रह साल बाद हमें उसी बच्चे को दिखाया जाता है। इस बच्चे का नाम Chloe है। वो बड़ी हो चुकी है और वक्त से पहले पैदा होने की वजह से उसकी बॉडी के कई हिस्से काम नहीं करते। साथ ही साथ वो asthma और हार्ट पेशेंट भी है। अपनी जिंदगी को नॉर्मल रखने के लिए Chloe को बहुत सारी मेडिसिन लेनी पड़ती हैं। इन सारी कॉम्प्लिकेशंस के बावजूद भी Chloe काफी ज़हीन है। वो एक बड़ी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहती थी, पर यूनिवर्सिटी उसकी भेजी हुई एप्लीकेशन का कोई जवाब नहीं देती। ऐसे में उसे लगा कि उसे यूनिवर्सिटी से रिजेक्ट कर दिया गया होगा। खैर, हम देखते हैं कि Tiana यानी उसकी मॉम अभी ग्रोसरी की शॉपिंग करके घर वापस आई थी। घर आते ही वो फ़ोन कॉल पे बिजी हो जाती है और Chloe जैसे ही ग्रोसरी बैग से chocolates लेने के लिए बैग खोलती है तो उसे इसके अंदर Tiana के नाम पे कुछ टैबलेट्स मिलती है, जिन्हें देखकर वो परेशान हो जाती है क्योंकि उसकी मॉम तो कोई टैबलेट नहीं यूज करती थी। फिर आखिर उन्हें क्या हुआ होगा? रात में अब उसकी मॉम उसे टैबलेट्स देने के लिए आती है। Chloe नोटिस करती है कि उसे वही टैबलेट दी गई थी जो उसकी मॉम के नाम से आई थी। वो Tiana से पूछती है कि ये टैबलेट्स आपके नाम से क्यों आई थी, तो Tiana जवाब में कहती है शायद ये फार्मा की गलती है। ऐसे में Chloe चुपचाप वो मेडिसिन ले लेती है। अगली सुबह Chloe वही मेडिसिन मेडिसिन रैक में से निकालती है। इस मेडिसिन को चेक करने पे उसका फार्मूला ट्राइऑक्सिन लिखा था, लेकिन अजीब बात ये थी कि इस मेडिसिन को किसी और मेडिसिन के रैपर से रैप किया गया था और ये देखने पर Chloe को अब अपनी मॉम पे शक होता है। वो सारी मिस्ट्री का पता चलाने के लिए अब जल्दी से कंप्यूटर पे ट्राइऑक्सिन सर्च करती है, यानी उस मेडिसिन के रैपर पे लिखा हुआ फार्मूला सर्च करती है। लेकिन आज उसके मॉम के कंप्यूटर का इंटरनेट नहीं चल रहा था। हम देखते हैं कि इंटरनेट असल में Tiana ने ही ऑफ किया था, जो दूर खड़ी उसे अभी भी देख रही थी। इस वक्त तो वो चुपचाप अपने कमरे में आ जाती है। अगली सुबह जब वो देखती है कि उसकी मॉम गार्डन में बिजी है तो वो जल्दी से उनके रूम में जाकर उनके मोबाइल फोन से ऐसे ही कोई नंबर मिलाती है। जो दूसरा आदमी फोन उठाता है वो उसे कहती है प्लीज मेरी मदद करें, मुझे एक मेडिसिन का फॉर्मूला सर्च करके बता दें, ये मेरे लिए बहुत जरूरी है। फोन की दूसरी तरफ वो आदमी Chloe का काम कर देता है। वो उसे बताता है कि ट्राइऑक्सिन नामी फॉर्मूले की टैबलेट अक्सर हार्ट पेशेंट्स को दी जाती है। ये रेड कलर की टैबलेट होती है, लेकिन इस वक्त Chloe के हाथ में जो टैबलेट थी वो ग्रीन कलर की थी। इस वक्त उसे शक होता है कि उसकी मॉम कुछ तो गड़बड़ कर रही है उसके साथ। उसे अब किसी भी तरह इस मेडिसिन का असली फॉर्मूला पता चलाना था ताकि वो इसके साइड इफेक्ट्स को जान सके। इसीलिए वो कुछ सोचते हुए डिनर के टाइम Tiana से कहती है कि काफी टाइम हो गया है हम कहीं गए नहीं, क्या हम मूवी देखने के लिए थिएटर जा सकते हैं? Tiana उसे थिएटर ले भी जाते हैं। जब सब मूवी में मगन थे तब Chloe Tiana से पूछकर वॉशरूम के लिए निकलती है, लेकिन असल में वॉशरूम नहीं जाती बल्कि पास की एक फार्मा कंपनी में चली जाती है। वो एक मेडिसिन फार्मासिस्ट को देते हुए कहती है कि मुझे इसके बारे में पता चलाना है कि आखिर ये किस चीज की टैबलेट है और इसके साइड इफेक्ट क्या है। फार्मा उसे इस मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन देने से मना कर देती है क्योंकि ये मेडिसिन उसकी मॉम के नाम पर ली गई थी। या Chloe फार्मा से कहती है असल में मैं और मेरी मॉम गेम खेल रही है, उन्होंने मुझे ये टास्क दिया है कि मैं इस मेडिसिन का फार्मूला ढूंढ के लाऊं, प्लीज प्लीज अगर आप मेरी मदद कर देंगी तो मैं जीत जाऊंगी। ये सुनते हुए फॉर्मा उसे सर्च करके बताती है। ये सुनते हुए फॉर्मा उसे मेडिसिन देखकर बताती है कि ये मेडिसिन डॉग्स के लिए इस्तेमाल होती है और अगर कोई इंसान इन मेडिसिन को ले ले तो वो पैरालाइज हो सकता है। ये सुनने के बाद Chloe बहुत ज़्यादा डर चुकी थी क्योंकि उसके घर कोई डॉग नहीं था और बचपन से ही उसे उसकी मॉम ये टैबलेट्स देती आ रही थी। उसे ढूंढते परेशानी और डर में उसे asthma अटैक भी आ चुका था। वो सांस मुश्किल से ले रही थी और इसी टाइम पर Tiana यानी उसकी मॉम भी उसे ढूंढते हुए यहाँ आ चुकी थी। वो उसे एक इंजेक्शन लगाते हुए बेहोश कर देती है और फिर अपने घर ले आती है। जब वो होश में आई तो उसने देखा वो अपने कमरे में लॉक थी, जबकि बाहर Tiana अपने कंप्यूटर पर सर्च कर रही थी कि किसी भी इंसान को पैरालाइज कैसे किया जा सकता है। यहाँ Chloe भी अपने कमरे से बाहर निकलना चाहती थी। तभी उसके जहन में एक आइडिया आता है कि वो अपने कमरे की विंडो से दूसरे कमरे में जाकर अपने कमरे का दरवाजा खोल सकती है। वो हॉट आयरन रॉड लेकर अपने मुंह के अंदर ठंडा पानी भरती है और अपनी खिड़की से बाहर की तरफ जंप कर देती है। मुश्किल से रेंगते हुए वो अपने मोम के रूम तक पहुंची थी, तो जिसकी विंडो को सबसे पहले वो आयरन रॉड से गर्म करने के बाद उसके ऊपर ठंडा पानी फेंकती है। ऐसे विंडो के टूटने के ऐसे विंडो के टूटने पे वो इस कमरे में आ चुकी थी। वो इस कमरे से जल्दी से बाहर जाती है और अपने रूम का दरवाजा खोलती है। उसको दोबारा से सांस लेने में मुश्किल हो गई थी। वो यही रूम में रखा हुआ अपना इनहेलर यूज करती है और जल्दी से स्टेयर से नीचे आने की कोशिश में लग जाती है, पर देखती है कि अब उसकी लिफ्ट काम नहीं कर रही, लेकिन उसे किसी भी हालत में नीचे जाना था। वो अब अपनी व्हीलचेयर को पहले नीचे फेंकती है और फिर खुद भी सीढ़ियों से गिर जाती है। उसे इस वक्त काफी चोट भी आई थी, लेकिन वो अपने आप को संभालते हुए दोबारा व्हीलचेयर पे बैठकर घर से बाहर निकल जाती है। घर से निकलने में तो वो कामयाब हो गई, लेकिन वो मदद किससे मांगे? उसके घर के आसपास किसी का भी घर नहीं था। वो रोड पे निकल जाती है और तभी उसे एक गाड़ी की आवाज आती है। Chloe को लगा कि ये Tiana की गाड़ी है, इसीलिए वो जंगलों में छुप गई, पर असल में ये तो एक ट्रक था। वो इस ट्रक के सामने जाकर खड़ी हो जाती है, जिसे देखकर ट्रक वाला अपना ट्रक रोक देता है। Chloe यहाँ से मदद मांगती है। वो उसे सारी कहानी सुना देती है कि कैसे उसकी मॉम बचपन से उसे डॉग्स की मेडिसिन देकर पैरालाइज रख रही है, उसकी जान खतरे में है। वो इस आदमी से कहती है कि मुझे किसी भी हालत में पुलिस स्टेशन जाना है। ये आदमी उसकी बात मान लेता है। इससे पहले कि वो Chloe को अपने ट्रक में बिठाता, पीछे से Tiana आ जाती है, जो उससे पूछती है कि तुम मेरी बेटी को आखिर कहाँ लेके जा रहे हो। जिसके जवाब में ये आदमी कहता है कि तुम्हारी बेटी को लगता है कि तुम उसे गलत मेडिसिन दे रही हो, वो तुम्हारे खिलाफ पुलिस स्टेशन जाना चाहती है और इस काम में मैं उसकी मदद करूंगा। Tiana के तो अब होश ही उड़ चुके थे। Tiana उसे बहुत तरीकों से समझाती है, उसे रोकने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन जब यह आदमी नहीं रुकता तो मजबूरन Tiana को गलत रास्ता इस्तेमाल करना पड़ता है। वो यहाँ पर Chloe का बेहोश होने वाला इंजेक्शन इस आदमी को लगाकर Chloe को घर वापस ले जाती है। यानी एक और मर्तबा Chloe उस खतरनाक जिंदगी में पहुंच चुकी है। Tiana ने Chloe को अब उसके बेसमेंट में जंजीरों से बांध के रखा था और यहाँ पर वो एक मेडिसिन भी बना रही थी ताकि वो Chloe को हमेशा के लिए पैरालाइज्ड कर सके। Chloe हर हाल में यहाँ से निकलना चाहती थी, इसीलिए वो बेसमेंट के अंदर ही कुछ ज़रूरी चीज़ें ढूंढना शुरू करती है जिसकी मदद से वो यहाँ से निकल सके।
इसी दौरान Chloe को यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स भी मिलते हैं, जिसमें उसका यूनिवर्सिटी से आया हुआ ऑफर लेटर भी था, जिसे उसकी मॉम ने यहाँ छुपा लिया था। ये देखकर Chloe काफी दुखी होती है क्योंकि ये उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा ख्वाब था जो उसकी मॉम ने तोड़ दिया। थोड़ा और ढूंढने पर Chloe को यहाँ हॉस्पिटल के डॉक्यूमेंट्स भी मिलते हैं जो उसी के नाम पे थे। उसे डॉक्यूमेंट्स देखने पे पता चलता है कि Chloe नामी प्रीमेच्योर बच्ची जो आज से सत्रह साल पहले पैदा हुई थी, वो पैदा होते ही चंद घंटों बाद मारे जा चुकी थी। यहाँ उसका डेथ सर्टिफिकेट भी था। अगर वो बच्ची मारी जा चुकी थी तो Chloe कौन थी? Chloe को इन्हीं डॉक्यूमेंट्स में एक न्यूज़पेपर की कटिंग भी मिलती है जिसमें एक कपल की फोटो थी। वो लोग रो रहे थे क्योंकि जिस दिन जिस हॉस्पिटल के अंदर Chloe पैदा हुई उसी दिन उसी हॉस्पिटल के अंदर उनकी भी बेटी पैदा हुई थी जिसको हॉस्पिटल से ही किसी ने किडनैप कर लिया था। ये खबर देखने के बाद Chloe जान जाती है कि Tiana उसकी असली मॉम नहीं बल्कि उसकी असली मॉम डैड ये लोग हैं। वो अब यहाँ से निकलना चाहती है लेकिन कैसे निकले, सारे रास्ते बंद हैं। इसी दौरान यहाँ पर Tiana भी आ जाती है। Chloe उसे देखकर घबरा जाती है। उसे कहती है दूर रहो मुझसे, मैं जान गई हूँ तुम मेरी मॉम नहीं हो, तुमने मुझे हॉस्पिटल से किडनैप किया था, मैं उस कपल की बेटी हूँ। Tiana ये सारी बातें सुनकर इमोशनल हो जाती है। वो Chloe से कहती है तुम मेरा यकीन मानो, तुम मेरी बेटी हो, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, मैं आज के बाद तुम्हें ऐसी कोई मेडिसिन नहीं दूंगी, बस मैं चाहती हूँ कि तुम हमेशा मेरे पास रहो। लेकिन Chloe यहाँ दोबारा Tiana के साथ बदतमीजी करती है तो Tiana को भी अब गुस्सा आ जाता है।
वो अब बड़े से इंजेक्शन में Chloe को पैरालाइज्ड करने के लिए अपनी बनाई हुई मेडिसिन भरती है। अपने आप को बचाने के लिए Chloe वहाँ से घसरते हुए एक वार्डरोब में चली जाती है। उसे वार्डरोब तो लॉक नहीं हो पाती, वो अपने आप को बचाने के लिए यहाँ पे एक लिक्विड पी लेती है जिससे वो बेहोश हो चुकी थी। Tiana को लगा वो मर गई और ये सोचते ही Tiana की हालत ख़राब हो गई थी। वो बहुत ज़्यादा रो रही थी क्योंकि वो सच में Chloe को अपनी बेटी मानती थी। वो Chloe को अपने से दूर भेजना नहीं चाहती थी और वो Chloe को पैरालाइज होने वाली भी मेडिसिन इसीलिए दिया करती थी कि कहीं वो अपने असल पेरेंट्स के पास ना चली जाए। अब Chloe को जब होश आया तो उसने अपने आप को हॉस्पिटल में पाया। उसके इर्द गिर्द डॉक्टर्स थे और उसके स्टमक को साफ किया जा रहा था। वो रूम से बाहर देखती है तो वहाँ Tiana खड़ी थी, यानी वही उसे हॉस्पिटल लेकर आई होगी। उसे देखकर वो दोबारा से डर जाती है और पास खड़ी नर्स को बुलाती है। वो उसे इशारे से एक पेन और एक पेपर मांगती है जिस पर वो नर्स को कुछ लिख कर बताना चाहती थी और ये चीज़ बाहर Tiana भी देख लेती है। Tiana जानती थी कि Chloe नर्स को उसी के बारे में बताएगी, इसीलिए वो वक्त रहते ही हॉस्पिटल का इमरजेंसी अलार्म बजा देती है। हॉस्पिटल में अफरा तफरी मच जाती है और इसी का फायदा उठाते हुए वो यहाँ से Chloe को लेकर भाग जाते हैं। अब जैसे ही नर्स रूम में आई तो उसने देखा कि Chloe वहाँ थी ही नहीं, क्योंकि Chloe ने उसे पेन और पेपर भी मांगा था कुछ बताने के लिए। तो नर्स का सीधा शक अब उसकी मोम पे जा रहा था। वो जल्दी से हॉस्पिटल की सिक्योरिटी को इन्फॉर्म कर देती है। यहाँ भी Tiana उसे स्टेयर्स तक लेके आई ही थी कि सामने से सिक्योरिटी Tiana को पकड़ लेती है। सिक्योरिटी को देखकर Tiana भी अपनी गन निकाल लेती है।
और सिक्योरिटी की तरफ तान के कहती है कि मैं सिर्फ अपने बेटी को अपने घर ले जाना चाहती हूँ, हट जाओ मेरे रास्ते से। Tiana जब गन नीचे नहीं करती तो मजबूरन सिक्योरिटी को उसके ऊपर अपनी गन से हमला करना पड़ता है और ऐसे उसका एक शोल्डर जख्मी हो जाता है। Chloe को यहाँ डॉक्टर्स रेस्क्यू कर लेते हैं और बताया जाता है कि सारे वाकये को सात साल गुजर चुके हैं। Chloe अब अपनी मॉम Tiana से मिलने के लिए जेल में आई है, जिसे कई सालों तक Chloe को पैरालाइज रखने के लिए अरेस्ट किया गया था। हम देखते हैं कि Chloe आज तक व्हील चेयर पे ही है, लेकिन उसके बावजूद वो कुछ कदम चल पाती है।
वो अपनी कदमों पे चलकर Tiana के पास आती है और उससे कहती है कि कुछ ही अरसे में मैं चल पाऊंगी आपकी दी हुई मेडिसिन छोड़ने के बाद। पता चलता है कि Chloe कुछ कुछ अरसे बाद Tiana से मिलने आती रहती थी।
इस वक्त वो Tiana को बताती है कि मैंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट करके एक अच्छी जॉब भी ले ली है,
मेरी शादी भी हो गई है
और मैंने अपने असली पेरेंट्स को भी ढूंढ लिया है। Tiana बस खामोशी से उसकी बात सुनती जा रही थी। इसके बाद हम देखते हैं कि Chloe अपने मुंह के अंदर से कुछ रैप की हुई टैबलेट्स निकालती है, वही टैबलेट्स जो ज़िंदगी भर Tiana उसे पैरालाइज रखने के लिए देती रही और अब ये मेडिसिन Chloe उसके मुंह में डाल रही थी। साफ जाहिर था कि वो Tiana से अपना बदला ले रही है और वो नहीं चाहती कि कभी भी Tiana इस जेल से बाहर आए।
जिसे अब दिखाते हुए ये कहानी यहाँ ख़त्म हो जाती है।